Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आइए जानते हैं कि आपके पार्टनर की Current Feelings आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर क्या है। आपके पार्टनर करंटली आपके बारे में क्या सोचते हैं, इस रिलेशनशिप को लेकर आज की एनर्जी उनके किस तरह की रहने वाली है, आपके पार्टनर का थॉट प्रोसेस आज आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। सो, पहला कार्ड है यहाँ पर स्ट्रेंथ का कार्ड है। The next card over here is the emperor का कार्ड है। The next card over here is the hierophant का कार्ड है। The next is three of pentacles का कार्ड है। The next card is six of cups का कार्ड है and bottom of the deck पर यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है। सो, आज की रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है, तो यहाँ पर मैं कोई भी स्पेसिफिक ज़ोडिएक साइन मेंशन नहीं करूँगी। देखिए, जो आपके पार्टनर हैं वो आज मॉर्निंग से ही अपनी स्ट्रेंथ में आने की कोशिश करने वाले हैं। आज आपके पार्टनर के इंटरनल एफर्ट्स बहुत ज़्यादा मुझे नज़र आ रहे हैं। अपनी तरफ से वो हर एक चीज़ को सही करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो अपनी एनर्जी में आने की कोशिश करेंगे। आपके पार्टनर अपनी इनर स्ट्रेंथ को आज पहचानने वाले हैं और वहीं पर जो भी थर्ड पार्टी एनर्जी है, कार्मिक सिचुएशन है आपके इस रिलेशनशिप में, वो आपके पार्टनर को कॉन्स्टेंटली डाउन करने में लगी रहेगी। ये जो थर्ड पार्टी एनर्जी है ये आपके पार्टनर को आज बहुत ज़्यादा परेशान करने वाली है, लेकिन आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के साथ आज कुछ अच्छी कोऑर्डिनेशन में मुझे नज़र नहीं आ रहे हैं। वो इस थर्ड पार्टी को गुस्सा, ईगो, एटीट्यूड सब दिखाएंगे, ठीक है। आज आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर कोई फादर फिगर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है, ठीक है। आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर कोई ऐसा पर्सन हो सकता है जो उनसे एज में बड़ा हो, एक्सपीरियंस्ड हो, मेल हो, वो आज आपके पार्टनर को गाइडेंस दे, ठीक है। आपके पार्टनर उस गाइडेंस को रिसीव भी करेंगे, समझ भी पाएंगे और जिस चीज़ का सॉल्यूशन वो फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हैं उस चीज़ का उन्हें कुछ सॉल्यूशन मिलता हुआ भी मुझे नज़र आ रहा है। आपके पार्टनर आपको लेकर, अपने इस रिलेशनशिप को लेकर बहुत ही ज़्यादा मोटिवेटेड फील करेंगे इस पर्सन की गाइडेंस के बाद। आपके पर्सन को ये महसूस होगा कि इस पर्सन की जो गाइडेंस है वो एक ट्रू गाइडेंस है और उससे आपके पार्टनर की प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है।
आपके पार्टनर को आज आपकी याद बहुत ज़्यादा आने वाली है। आपके पार्टनर इस पर्सन के साथ शेयर करने वाले हैं कि आपके जो पार्टनर हैं वो किस तरह से आपको लेकर आज भी बहुत सारी फीलिंग्स रखते हैं, किस तरह से आज भी आप उनके दिल में बसते हैं। ये सारी चीज़ें इस पर्सन के साथ आपके पार्टनर शेयर करेंगे, ठीक है। जो आपके पार्टनर की दुविधा है ना, जो इल्यूजन है, उसे आज ये पर्सन हटाने वाला है, ठीक है। लेकिन फिर भी ये जो थर्ड पार्टी है ये कॉन्स्टेंटली आपके पार्टनर की एनर्जीज को लोअर डाउन करने की कोशिश करती रहेगी, बट इस चीज़ का कुछ खास असर आज आपके पार्टनर की एनर्जीज पर नहीं पड़ने वाला है, बल्कि आपके पार्टनर प्रोकास्टिनेशन की एनर्जी से बाहर निकलते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। आपके पार्टनर आज इफ़ एंड बट की एनर्जी में ज़्यादा नहीं रहने वाले हैं। वो आज इस रिश्ते को लेकर एक क्लैरिटी में ज़रूर आ जाएंगे, उन्हें क्लैरिटी हो जाएगी चीज़ों को लेकर, ठीक है। ये एनर्जीज यहाँ पर नज़र आ रही हैं और आपके पार्टनर की ये जो एनर्जीज़ हैं बहुत अच्छी हैं। इन एनर्जीज़ को क्लेम करना आपको नहीं भूलना है। इन एनर्जीज़ को क्लेम करने के लिए कमेंट सेक्शन में आप सिक्स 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 हार्ट ज़रूर टाइप करेंगे, ठीक है। आइए जानते हैं डिवाइन आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। डिवाइन की क्या गाइडेंस है आपके लिए इस रिलेशनशिप को लेकर। डिवाइन आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं इस रिलेशनशिप को लेकर। ओके, तो एक कार्ड नीचे गिर गया है, let me pick up that card for you. तो ये कार्ड जो आपके लिए निकल कर आया है that is the happy success का कार्ड है। देखिए, डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं कि अपनी जो एनर्जीज हैं उन्हें आज पॉजिटिव रखिएगा। आपके इस रिलेशनशिप के अंदर आपको पॉजिटिव चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे। आप अगर पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करेंगे तभी इस रिलेशनशिप में पॉजिटिविटी आएगी। आप अगर ये सोचते हैं कि आपके पॉजिटिव सोचने भर से इस रिलेशनशिप में क्या खास चेंजेस हो सकते हैं, तो अपने माइंडसेट को इस तरह से बना लीजिए कि आपकी वजह से आपके पार्टनर को स्ट्रेंथ मिल सकती है, ठीक है। तो आपके इस रिलेशनशिप में अगर पॉजिटिविटी आप चाह रहे हैं तो आज आपको बिल्कुल भी डीमोटिवेट नहीं होना है, पॉजिटिव रहना है। ये डिवाइन आपको गाइडेंस देना चाहते हैं। बाकी आप बहुत समझदार हैं, समझदारी से आज की एनर्जीज को चैनलाइज कीजिएगा। Have a great day today. God bless you all. Take care of your health. See you soon.